बरेली में 7 मई को तीसरे चरण का मतदान होना है। मतदान से पहले सभी चुनावी पार्टियां अपने प्रत्याशी के समर्थन में पूरा जोर लगा रही हैं। इसी क्रम में बरेली में भाजपा प्रत्याशी छत्रपाल सिंह गंगवार के समर्थन में वरिष्ठ भाजपा नेता बीएल वर्मा ने सामाजिक सम्मेलन को संबोधित किया। इस सामाजिक सम्मेलन में केंद्रीय मंत्री बीएल वर्मा ने कहा, देश में तीसरी बार मोदी जी की सरकार बनने वाली है। 60 सालों में जो नहीं हुआ है वो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 10 वर्षों में कर दिया है। सरकार की योजनाओं को लोगों तक पहुंचाया गया है। वहीं उन्होंने कहा, ये मोदी जी का विश्वास है, देश में फिर से एक बार सरकार बनने जा रही है। वहीं उन्होंने राहुल और अखिलेश की जोड़ी को फ्लॉप फिल्म बताया जो पहले ही फ्लॉप हो चुकी है और अब इसे कोई देखने वाला नहीं है।
देखिए, ये 2024 का चुनाव विकसित भारत का संकल्प लेकर मोदी जी चुनाव लड़ रहे हैं और देश की जनता को आह्वान किया है कि इस बार 400 पार, तो 400 पार करने का चुनाव है और 400 पार करके माननीय प्रधानमंत्री मोदी जी को फिर से देश की जनता प्रधानमंत्री बनाएगी। तो मुझे लगता है उत्तर प्रदेश में राहुल गांधी किसी सीट पर जाएंगे, उत्तर प्रदेश की जनता पूरी तरह से और भाजपा के कार्यकर्ता इस बार 80 में से 80 कमल खिलाने के लिए तैयार बैठे हैं, तो फिर से राहुल गांधी को हार देखने को मिलेगी।